ये टेकनिक सबसे अधा काम आती है रिलेशन्शिप में रिलेशन्शिप की प्रॉब्लम जब चल रही होती है खराब कंडिशन चल रही होती है उस टाइम टू कप मैथड सबसे बड़े अगाम आता है वैसे ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा चाहे financial issues हो, चाहे health issues हो, चाहे कोई बीशूस हो लाइब के चाहे आप किसी भी condition में हो चाहे आप अच्छे condition में हो या बूरे condition में और अपनी conditions को दूसरे condition में shift करना है तो उस समय टू कप मेथड सबसे अच्छा काम आएगा और उस took up method को ही आज हम समझने वाले हैं कैसे करेंगे, क्या करेंगे, क्या thought process होना चाहिए, क्या science है यह सब मैं आपको बहुत ही briefly बताऊंगा समझ गये तो खेल जाओगे और यह video बहुत काम आने वाला है आपके नमस्ते है जी, मैं हूँ धैरेवान आपका अपना happy वाला हीलर दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने फिर से अपने बाल निकल वा लिये मतलब मैं फिर से साधना काल में आ चुका हूँ फिर से अपने गुरुओं के आदेश पर कुछ नही साधनाओं को प्रैक्टिस कर रहा हूँ रेकी healing, lama phira, angel healing को जो सीख रहे हैं जो दूसरे चनल के मेरे viewers हैं वो अच्छे से जानते हैं कि किस तरह के साधनाओं पर हम प्रैक्टिस करते हैं लेकिन यहां हम हम विज्ञान को समझते हैं हम life को समझते हैं और हम यहां सीखते हैं life के चोटी-चोटी problems को heal करना जिने सीख कर आप अपनी personal और social life में grow करते हैं वो भी happy वाली अंदाज में two cup method याने की two cup two cup में हम अपनी reality को बदलते हैं two cup dimensional jump करते हैं मतलब कि एक dimension से दूसरे dimension में jump करते हैं अब फर्स करते हैं किसी का relationship बड़ा ही खराब चल रहा है किसी के जीवन में प्रेम है ही नहीं या किसी ने किसी को block कर रहा है इसने उसको block कर रहा है या जगडे बहुत चल रहे है peace खतम हो चुका है relationship तूटने के कागार पर है तो ऐसे condition में यह सिर्फ relationship के लिए नहीं है यह सारे financial issues में भी है जैसे कि अगर बहुत crisis चल रहे है और आप अच्छे condition में जाना चाहते हो तो उसमें भी यही काम आएगा लेकिन example के लिए हम relationship का पकड़ते हैं कि सबसे जादा result जो पाया है लोगोंने वो relationship में ही है तो हम relationship की ही बात करेंगे तो आईए समझते हैं यह दो कप काम कैसे करते हैं फर्स करते हैं एक कप है आपकी जो भी reality है present reality आप सारे present reality को आप या तो बोलते हो या तो सोचते हो सोचने से बहुत इधर उधर मामला फैल जाता है रहता बहुत जादा फैल जाता है सबसे अच्छा तरीका है बोलके कि आपके relationship में भी क्या चल रहा है याद है न वाटर हिलिंग टेक्निक में हमने क्या स्थिका था डॉक्टर मिशारो इमोटो जिन्होंने वाटर हिलिंग पर बहुत गहरा research पेश किया है और उन्हें normal prize भी मिला है कि कैसे पानी भावनाओं को डेटा को अपने में कैरी करता है और वो जो भी हम पानी को संदेश देते हैं जो भी हम आदेश देते हैं जो भी हम suggestion देते हैं वो सारा पानी हमरे शरीर में चला जाता है और हमारे reality को बदलने की ताकत रखता है तो खेर उस वीडियो को देख लीजएगा उसमें सारे detail मिलेगा आपको अभी हम समझते हैं कैसे two cup method को use करना है अब पानी आप कोई भी ले सकते हैं तो जो आपके लिए सबसे सहज होगा आप वही यूज़ करना तो आपने पानी भर लिया और अब आपने इस cup को वो सारी बातें बताई इस पानी को सारी बतें बताई जो current reality है कि मेरे relationship में बहुत परिशानी चल रही है बहुत जगड़ा होता है प्रेम बहुत कम हो गया है वो मुझसे बहुत लड़ती है वो मेरे बातों को नहीं समझती है वो मुझसे मेरे सब बहुत कलेश करती है या opposite भी मैं लड़का हूँ इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूँ वो मुझे बहुत शक करता है वो मेरे बहुत बंदिशे रखता है, वो मेरी बातों को समझने की कोशिश नहीं करता, वो मेरे खर्चे के लिए मुझे पैसे नहीं देता, या हम दोनों में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं, एक दूसरे से प्यार भी करते हैं, लेकिन एक दूसरे से चिड़ते भी बहुत जाद हैं, हम दूने दूसरे की बातों को सुनकर बहुत जादा सुदक जाते हैं, ऐसे बहुत सारी बाते हो सकती है, जो present reality है, पूरी इमानदारी से इस पानी को कह देना, और अब आता है असली क अब आप दूसरे कप लेते हो, और यह सारा पानी इस में shift कर देते हो, अब जो भी था उस कप में, जो भी था उस कप में, वो उस dimension से इस dimension में आ गया, ठीक है, अब आप यह जानते हो, यह बिलकुल प्योर खाली कप है, अब यह पानी इन सारी भावनाओं के साथ यहाँ आ गया है, और सब कुछ यहाँ अस्त व्यस्त हो गया है, अब इन भावनाओं को आप अपने जादू से बदल सकते हो, कैसे हैं, हमारा रिष्टा बहुत peaceful है, हम बहुत प्यार से रहते हैं, एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते हैं, एक दूसरे की care करते हैं, female हैं, तो female हैं जो बहुत सकते हैं, जो भी आपकी, आप बहुत मुझे भरोसा करने लगा है, अब मुझे घर्चे के लिए पैसे देने लगा है हाजबंट वाइप में होता है, कभी कभी husband one को पीसे ही नहीं देते हैं, तो अब और मुच पर ध्यान देता है, अब मेरी केर करता है, आप मुझे बातें बताती हैं, आप मुझे बातें छुपाती नहीं हैं, मुझे पर भरोसा करती हैं, हम दुने एक दुसरे के भरोसे को ले करके काम कर रहे हैं, हम एक दुसरे पर प्यार की पहुचार कर रहे हैं, एक दुसरे का केर करते हैं, ये सारी बातें आपने इसी पान हुआ है तो सिर्फ शब्दों को अब बदल दे रहे हूं जो नहीं था उसको जो नहीं है उसको है में convert कर दे रहे हो यानि कि कुछ शब्दों को आप बाहर निकाल दे रहे हो कुछ शब्दों को add कर दे रहे हो सारे शब्द सारे वाक्य वही है बस कुछ शब्दों का hair-fair करके आप इस पानी के data को पूरी तरह से confuse कर दियो तो बनने के time अब जब तक ये पानी स्थिर होगा तब तक जो चीज़ें आप बोल चुके होगे वो सब चीज इसमें इखटा हो जाएगा रुक जाएगा, ठहर जाएगा अब इस dimension में ये आपके reality बन चुकी है और इस खुबसूरत पानी को इस शांती से भरे इस प्रेम से भरे वे पानी को आपको आपको तो बस पानी पीने के बाद ऐसे कुछ धन्यवाद बोल देना मुझे थोड़ी से अंगली शाथी थी तो मैंने बोल दी आँ मैं बताना चाहूंगा आज कल मैं एंगली श्रीख रहा हूं तो ये मैठड भी मेरे काम आएगा क्योंकि आप लोग इतना प्यार दे रहे हैं और बहुत लोग ये मैसेज भी करते हैं कमेंट में लिखके देशते हैं कि बहुत लोग को हिंदी समझ में नहीं आती है और मेरी हिंदी तो बहुत अच्छी है ये तो आपको पता ही है क्योंकि मेरी इंग्लिश बहुत अच्छी नहीं है, मैं इंग्लिश सीखना चाहता हूँ, मैं इंग्लिश में बहुत अच्छे से बात नहीं कर पाता, मैं इंग्लिश पे काम करना चाहता हूँ, मैं इंग्लिश को और अच्छा करना चाहता हूँ, ताकि मैं सब लोगों के साथ कि मैं उनके लिए इंग्लिश में पिडियो बनाया करूँ तो मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है ये मेरी करण्ट रियालिटी है ठेक है और अब हम क्या करेंगे मुदधालिया इंग्लिश इस सो गूड दे इस से बहुत है कि मैं ये इंग्लिश्य किनगी ध्यू जुड़ने लगाओ मेरा इंग्लिश में मेरा confidence बहुत बढ़ते आ रहा है और इस language को जैसे मैं हिंदी भाष्यों को और संस्कुित भाष्यों को बहुत अच्छे से बोल पाता हूं वैसे ही English language को भी अब बहुत अच्छे से पूरे आत्मसाथ करके मैं इसे बोल पा रहा हूं Thank you so much universe कि आपने मुझे एक नहीं भाष्या का ग्यान दिया Thank you so much universe for giving me the wisdom of new language, the knowledge of new language Thank you so much तुम सिखा अच्छा रही हो मुझे ये मांसी मुझे अभी इंग्लिश सिखा रही है ना So, look, I'm learning about Manasi के तुम सिखा रहा हूं तब से मेरे बात करने का तोन भी थोड़ा सा बदला है अब थोड़ा बहुत शान्त हो कर बात नहीं करता हूं योग्यों की तरह बात नहीं करता हूं थोड़ा कूल हो कर भी बात करना सिखा रहा हूं और इंग्लिश में कैसे आप एक्सेंट लेते हैं कैसे आप बाड़ी लेंग्विज यूज करते हैं कैसे कूल हो कर बात करते हैं आजकल वो सब सिखा रही है मुझे Thank you Manasi तो आज हमने सिखा Two Cup Method Law of Attraction की यह बहुत शहंदा टेकनिक है इससे अपलाई कि यह प्लाई के लिए भी आपने पैसों के रियालिटी को भी आप इसी तरह बदल सकते हैं अपने हेल्थ के रियालिटी को भी आप इसी तरह बदल सकते हैं यह आपके बहुत काम आने वाला है वो पोनो पोनो जैसे हमने यूज किया था बिल्कुल वैसे ही है यह तो आने वाले टाइम में आपको बहुत सारे मेथट्स इखाने वाला हूँ जैसे हम कर्मों पे बहुत सारी बातें कर चुके हैं वैसे ही अब हम लोग वैदिक साद्धाओं पर जदा विश्वास करते हैं वैदिक साद्धाओं को जानना और सिखना चाहते हैं वो मेरे दूसरे चैनल को विजिट कर सकते हैं दाहरेवान हीलिंग साइंस जिसमें हम रेकी हीलिंग, प्राणिक हीलिंग, एंजल हीलिंग, नेमरोलोजी, अस्ट्रोलोजी इन सारे चीज़ों की चर्चा करते हैं और हम उन्हें सीखते हैं आशे करता हूँ या ध्याय आपको बहुत चीज़े समझ माया होगा, मिलते हैं आने वले ध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते आजी